दोस्तों यहां पर हम बात करने जारे हैं यूपी-PSC-RO-ARO की जैसा की इसका नोटिफिकेशन आचुका है उसके बात से लगातार आप लोग के कुछ डाउट्स हैं जैसे की की पेट इलिजिबल है की जातर बचे समझते है की जो एक्जाम होता आपका यूपी का सबके लिए पेट की जरूरत है प्लस पदों की संख्या क्या बढ़ सकती है और आपको यह बताऊंगी OTR क्या है क्या क्या वक्या करना है तो अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक ज़रूर करना जोश्तों के साथ शेर करने के चैनल को सबस्कुर्स्क्राइब ज़रू करले डा क्योंकि हम लोग आप स्ट्राटीजी बिना कर के जिस्ट परिशा को क्वालिफाइ कर सकते हो देखो ये परिक्षा आपको पता है UPPSC के दोरार निकाली जारी है UPPSC जो है आपको पता है अधिकारी बनाएगा अधिकारी के लिए पढ़ाए भी अधिकारी की तरह ही करनी पड़ेगी यानि कि अगर आप यह सोच रो कि महनत नहीं करोगा सेलेक्षन हो जाएगा तो बड़ा मुश्किल है आपके पास समय कितना है फिर आपकी बाते करेंगे समय कितना है दोस्तों ऑक्टूबर से लेकर नवंबर तक तो फॉर्म भरा जाएगा तो यह दो महीने है प्लस दिसंबर में तो एकजाम हो पाना बड़ा ही मुश्किल है तो जैनवरी के लास्ट में या फिर फरवरी में आपका एकजाम हो सकता है तो जैनवरी को टारगेट लेके चलेंगे यानि 3-3 महीना अभी भी आपके पास है अभी भी अगर आप स्ट्राटीजी से चीजों को देख कर कि पहले क्या चीजों का वेटेस जादा है मैंने कई वीडियो बनाई हुई है वो सब देख के प्लस इस चैनल पे एक सर का इंटरव्यू पड़ा हुआ है जो खुद सची वाले में समिक्षा अधिकारी के पद पर कारे रत है उस वीडियो को ज़रूर देख लेना सन्य जो स्ट्राटीजी बताई है जो बुक्स बताई है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ज़रूर देदे आगा उस वीडियो का उसको जरूर देख लेना जरूर हेल्प मिलेगी ठीक है चलो अब सुरू कर लेते हैं पदों की संख्या क्या है तो आपको बता ही है 411 आपके पद है और मुझे लगता नहीं इतनी वेकेंसी आपकी इसके पहले भी कभी आई होगी सबसे बड़ी बात ही है यहाँ पर आरो की पद बहुत जादा है समिक्ष अधिकारी के आस कंपेर टू ए आरो के ठीक है दूसी चीज दोस्तों यहाँ क्या बताना चाहूंगी आपको कि जो पदों की संक्याई यह बढ़ भी सकती है घटने के चांसे तो कम ही है बढ़ सकती क्यों कि लोगसभा का चुनाव आने वाला है ठीक है योगिता क्या है आपकी एज क्या है तो एज वही आपकी किस से चालिश रहेगी योगिता मैं भी आगे डिसकस करूंगी syllabus आपको बता दूँगी form को कैसे बढ़ना आपसे important जो यहाँ पे वो क्या है OTR तो OTR क्या है देखो दोस्तों OTR कुछ नहीं जैसे आप form भरते हो तो वहाँ नाम पापा का नाम अपनी date of birth वगेरा डालते हो अपने number वगेरा वही सेम आपको यहां OTR में करना है OTR देखो कर आप form को फिल करोगे और बाकी काम करोगे ठीक है तो form बढ़ना बहुत आसान है OTR बढ़ने से फायदा है कि आगे UP pieces को कोई भी exam होगा आपको प्रब्रम नहीं होगी details भरी रहेंगे फटा-फट से आप form को भर लोगे ठीक है कोई issue आता है तो मुझे comment session ने बताना मैं OTR की definite ने दूसरी वीडियो ले आओंगी जहां बताओंगी कैसे आपको फॉर्म को बढ़ना है ठीक है सेलेक्शन के लिए क्लिए क्या करना है वो तो मैं भी आपको बताओंगी चलो नेक्स्ट वीडियो देख लिए नेक्स्लाइड क्या है मारी ओन्लाइन को डेट है 9 के पढ़ाई करना श्रीव करो स्ट्राटीजी बनाओ टाइम टेबल बना के पढ़ाई करो अब लास दिन के रख लो की लास दिन फॉर्म भरेंगे तो उस्तों कोई फादा दो होना नहीं है OTR देखो बहतर घंटे बाद मैंने बताया आपको मिलेगा तो इसलिए टाइम से उस्वार्म को भर दो फीस अगर बात कर लो तो जनरल OBC EWS की 125 रुपए है SC ST की 65 रुपए है Physically Handicap में दिव्यांग जन की 25 रुपए है Ex-Service Man की 65 रुपए है Freedom Fighter, Female, Sports Quota इन सब लोगं को अपनी कैटेगरी के अंदर ही फीस लगेगी यानि कि कोई लड़की अगर है महिला है और वो जनरल कैटेगरी की है तो उनकी फीस 125 है कोई महिला ऐसी है तो उसकी फीस कितनी होगी 25 होगी सबसे इंपोर्टन बात बार बार बता रही हूँ पेट की कोई requirement नहीं है यहाँ पे अब इसके बाद मुझे कमेंट में पूछना मैं पेट चाहिए की नहीं पेट की कोई ज़रूरत नहीं यहाँ ठीक है प्लस इस जॉब में सबसे अची बात है कि आपको सीधे अधिकारी कैसे बना रहे है बिना किसी इंटर्व्यू के आप क्या हो रहे हो सीधे अधिकारी बन जा रहे हो कोई इंटर्व्यू नहीं होगा सिफ दो फेज में एक्जाम होता है आपका एक प्री होता है और एक आपका मेंस होता है बस यही दोनों कर लिया आपने क्वालिफाई तो आपकी नईया पार हो जाएगे ठीक है चलो आगे देख लो आगे क्या हमारा देखो आगे लिखा हुआ सची वाले मैंने बताया आपको 322 पदाएं सबसे ची बात पता है इस एक्जाम के क्या है किस एक्जाम में आपका ट्रांसफर नहीं होता है इस एक्जाम में बतार नौकरी में आपको पताने सबसे प्रॉब्रम जो होती है हर एक्जाम में वो क्या होती है ट्रांसफर की हो जाती है यहां पर क्या है लड़कियों के लिए प्लस लड़कों के लिए भी अच्छी पॉर्चुनिटी क्या है कि आप एक ही शेहर में हैं सची वाले में आपको 322 पत मिले यानि आप लखनों के लखनों में ही पूरी लाइफटाइम रह सकते हो ठीक है चलो क्या है अगर ARO में अपका सेलेक्शन होता है तो आपकी सलेक्शन होगी बेसिक पे 46,949,42,42 यानि कि 75,000 तो ऊपर ही आपकी सलेक्शन होता है ठीक है लेवल 8 यानि आपका भी hust chain historic I harp 1100 रुपए यानि यहाँ जो salary होगी पचासी हजार से तो डेफिनेटली उपर होगी तो आपको यह दिख रहा होगा यह salary है भाई खाली salary बाकी चीज़ों भी जोडी नहीं गई तो यह salary तनी आदागा आपको इन हैंड मिल रही तो मेरे क्या से तो यही बहुत अच्छी चीज़ है motivation के लिए salary से अच्छा क्या हो सकता है ARO की अगर बात करें और ARO की हम योगिता की बात करें तो ARO की आपको simple graduation करना है कहीं से भी आपका graduation complete होना चाहिए यह नहीं graduation चल रहा हो graduation complete है तो आप इस form को बढ़ सकते हो ARO की लिए graduation plus O level और हिंदी टंकड में 25 प्रतमीना कुछ है यह ARO की requirement है हाँ कुछ आपको पता होगा O level के equivalent कई कोर्सें तो जो equivalent है वो आपके obvious सी बात है ARO के अंदर आ जाएंगे ठीक है age क्या है? age मैंने आपको जोन्रूल की बताई है 21 से 40 बाकी जो आपको बता है केडिगरी में छूट मिलती वो वही है complete detail आपको telegram link पे message कर दिया गया जो पूरा notification आया है जो चीजे आपकी syllabus में है सब कुछ बता दिया है मैंने बस आपको क्या करने telegram link को join कर लो वाह सब चीजे मिलती रहेंगे अब जो आगे classes भी होंगी जो strategy बताओंगी time table बताओंगी तीन महीनों में कहें चीजों को खतम करना हमें कि चीज का वेटेस ज्यादा है उसे recording पढ़ाई करनी है उन सभी चीजों के लिए आप चैनल पे नहीं होंगे सब्सक्राइब करना तभी आप वो चीजे जान पाओगे ठीके चलो आगे देख लेते हैं अब क्या पताना है मुझे देखो सबसे important चीज जो बतानी वो ध्यान दे दो मैंने आपको बताया तीन phase में exam नहीं होता सिर्फ दो phase में होता है pre होता है और mains होता है कोई interview यहाँ पर नहीं होता है pre में क्या paper आता है gs आता है और आपका hindi आता है ठीके हिंदी आता है gs कितने number का है gs आपका 140 है hindi कितने का है hindi आपका 60 का है 60 पर भी आपको पता है सिर्फ 6 topic आते है 6 topic मतलब क्या है हर topic से 10 question आते है ठीके हर topic से 10 question आते है और यहाँ पर negative marking कितने की है नेगेटिव मार्किंग दोस्तों 1 by 3 की है कितने की नेगेटिव मार्किंग है 1 by 3 की नेगेटिव मार्किंग है क्लियर हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है 140 और 60 मिला के कितना हो गया ये हो गया कुल 200 अंकों का पेपर होता है अगर आपने पिछले इसके पहले कट ओफ देखी होगी 132 के अप्रॉक्स हमेशा कट ओफ जा रही है कितनी जारी है ये कट ओफ जारी है हमारी अपने पीछे के पेपर देखे होंगे तो हमें कितने का टागट लेके चलना है कम से कम 140 प्लस अंकों का हमें टागट लेके चलना है अगर हमें इसका प्री क्वालिफाई करना है तो दोख आप कहोगे मैं मेंस के डिसक्रिशन नहीं करनी तो भई पहले प्री क्वालिफाई कर लो मेंस मुझे पता जो उसमें क्रीम जाती है ना मेंस क्रीम जाएगी छटके वह मेंस बाई हुक बाई क्रुक मतला आप जी जान लगा के मुझे पता है महरत के निकाल दोगे अभी से आप ये करो कि प्री छोड़के पत्र लेखन के तयारी कर लो निबंद के तयारी कर लो इसी तीन महीने में तो बहुत दिक्कत होगी ये वह कर सकते जिनकी प्री की तयारी है अलड़ी जिनकी प्री की तयारी है वह पत्र लेका न अर्दिशाश की पत्र पढ़ें लेकि जिनकी नहीं तयारी में उनको बिलकुल नहीं काऊं कि आप मेंस की तयारी करो आप सिर्फ फोकस प्री में करो, प्री जब हो जाएगा, जैसे एक्जान देकर आना प्री का, आपको परस जाना, पेपर कैसा किया, कैसा नहीं किया, उसके तुरंद बाद किसमें गुल जाना, मेंस के लिए, उसी दिन से, लेकिन अभी मेंस का डिस्कुशन नहीं करने वाले, तो यहां पर दिखो आपको क्या करना, एक्षोचारलिस कе लिए, जी असमें आपको मानके चलना है, कि टिरासी से पचासी क्वेश्चन आपको जी लेकर, पचपन से लेकर क्या, पचपन से लेकर आपको, अठावन नंबर तक आपको हिंदी में स्कुर करने है, तबही आपका यह टारगेट जो है पचासी, 140 प्लस वाला वो अचीव होगा अब इसका मतलब आपको कितने क्वेशन कर के आने है, attempt कम से कम कम से कम जीएस में तो, इसमें तो पूरा साथ के साथ मुझे पताय कर किया होगे GS में कम से कम 120 question तो attempt करना होगा Attempt की लिए क्या होगा? पढ़ाई तो जरूरी है, पढ़े रहोगे, तभी तो कर पाओगे अब दिखो, इसके पहले मैंने वीडियो बताई थी मैंने आपको बताया था किन चीजों का weighted जादा है लेकिन फिर से मैं separate वीडियो एक बना दूँगी जैसे कि मैं आपको बता चुकी हो, history history आपको जादा focus करना है, history का weighted बहुत जादा है current affair, ठीक है? इसका भी weighted जादा है reasoning से मैंने कहा है, आपके free के number मिलते हैं reasoning से free के 10 से 12 number मिल जाते हैं reasoning तो सब को बहुत अच्छे से ध्यान देनी है, ठीक है? यही overall चीज़े थी आपको जो बतानी थी कोई और query हो, तो comment section ने पूछना plus मैं आपको क्या? सारी चीज़े आपको बेच्चुकी हो telegram पे, जो इसका complete pdf है जो भी इसका syllabus है, सब बेच्चुकी notification बगेरा भी आपको कोई query हो, comment section ने बताना मैं यहाँ पर आपको strategy बताऊंगी, time table बताऊंगी कैसे कैसे पढ़ना है, तीम मैने में आपकी चीज़े cover हो जाएंगी, वीडियो अच्छी लगे लाइक तो करना, दोस्तों हाँ शेयर करना और सब्सक्राइब बार बार कहरे हो, जरूर कर देना धन्यवाद